सऊदी अरब और यमन के हूती विद्रोहियों के साथ बातचीत। प्रिंस सलमान ने हूतियों से शांति वार्ता की वकालत की। आखिरकार प्रिंस सलमान हूतियों के सामने झुके। आतंकियों से शांति वार्ता करने यमन पहुंचे सऊदी अधिकारी। नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। यमन में नौ साल से जारी संघर्ष का आखिरकार अब समाधान निकलने जा रहा है। खबरों की माने तो सऊदी अरब के प्रिंस सलमान ने बड़ा दिल दिखाते हुए हूती विद्रोहियों के साथ बातचीत का प्रस्ताव दिया, जिसकी तारीफ पूरी दुनिया के लोग कर रहे हैं। देखिए ये रिपोर्ट। आखिरकार वो दिन आ ही गया जब हर तरफ दुश्मनी भुलाकर लोग शांति की अपील कर रहे हैं और शांति के लिए काम कर रहे हैं। इसी बीच सभी को चौंकाते हुए सऊदी अरब ने यमन के हूती विद्रोहियों के साथ शांति वार्ता की अपील की और बातचीत शुरू कर दी। खबरों की माने तो नौ साल बाद सऊदी अरब के अधिकारी ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों से बातचीत के लिए रविवार को यमन की राजधानी सना पहुंचे। इस घटनाक्रम को सऊदी अरब की रणनीति में बड़े बदलाव के तौर पर देखा जा रहा है। जानकारी देते चले कि सऊदी अरब यमन के हूती विद्रोहियों को आतंकवादी मानता है और इसको लेकर पिछले पंद्रह सालों से संघर्ष जारी है। हूती विद्रोहियों ने जब यमन की राजधानी सना पर कब्जा किया, तब तत्कालीन राष्ट्रपति अब्दरबू मंसूर हादी को देश छोड़कर भागना पड़ा था। बाद में सऊदी अरब समर्थित सेना ने हूती विद्रोहियों से सना को तो खाली करवा लिया गया, लेकिन अधिकतर हिस्सों पर अब भी उनका कब्जा है। यमन का पड़ोसी सऊदी अरब राष्ट्रपति हादी का समर्थन करता है। यही कारण है कि दो हज़ार पंद्रह में सऊदी अरब ने कई खाड़ी देशों से गठबंधन कर हूती विद्रोहियों के खिलाफ काम किया। इनमें सऊदी अरब को संयुक्त अरब अमीरात से भी मदद मिली। इसके साथ ही साथ एक और भी बात कही जा रही है और वो खबर है हूती विद्रोहियों के साथ बातचीत ईरान के हस्तक्षेप से हो रही, क्योंकि कुछ दिनों पहले तक सऊदी अरब और ईरान एक दूसरे के कट्टर दुश्मन थे। सऊदी अरब दुनिया भर के सुन्नी मुसलमानों का नेता बनने का दावा करता है, तो वहीं ईरान शिया मुसलमानों का। इसके अलावा कूटनीतिक क्षेत्र में भी दोनों के बीच काफी तनाव था, लेकिन चीन की मदद से दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंध बहाल हो चुके हैं। इसे अमेरिका की बड़ी हार के तौर पर देखा जा रहा है और चीन की एशिया और दुनिया में बढ़ती ताकत और स्वीकार्यता के रूप में देखा जा रहा है।
हूती विद्रोहियों द्वारा चलाए जा रहे समाचार सबा की माने तो यमन में सऊदी अरब के राजदूत मोहम्मद बिन सईद अल जाबेर के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल यमन में विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाकों में हूती की सर्वोच्च राजनीतिक परिषद के प्रमुख मेहदी अल मशत के साथ बातचीत करेंगे। एजेंसी ने एक अज्ञात सूत्र के हवाले से बताया कि शनिवार को सना पहुंचा ओमानी प्रतिनिधिमंडल भी वार्ता में शामिल होगा। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जिस हूतियों के लिए सऊदी अरब से अमेरिका पैसा लेकर लड़ाई लड़ रहा था, उसी हूती विद्रोहियों के खिलाफ चीन ने ऐसी चाल चली कि अब युद्ध खत्म कर बातचीत शुरू हो गई। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि अमेरिका कहाँ है और चीन कहाँ खड़ा है, और ये बहुत बड़ी सफलता है। इससे आप समझ सकते हैं कि एशिया और गल्फ देशों में अमेरिका की बादशाहत खत्म हो रही है और चीन की ताकत बढ़ती जा रही है और कई पुराने मसले सुलझते जा रहे हैं। अब देखना होगा कि आगे क्या होता है, लेकिन हूतियों के साथ बातचीत से एक नए दौर की शुरुआत देखी जा रही है।